हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं श्वेता सिंह। आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताऊंगी जिसने देश के युवाओं के लिए एक मिसाल पेश की है और बताया है कि कैसे कठिन संघर्षों के बावजूद भी सफलता हासिल की जाती है। जी हाँ दोस्तों, उस शख्स का नाम है V S S Mani. Mani ji just dial company के मालिक हैं और कोलकाता के रहने वाले हैं। जस्ट डायल आज 900 करोड़ की कंपनी है जिसमें हजारों कर्मचारी काम करते हैं। मनी ने अपने प्रोफेशनल कैरियर की शुरुआत yellow pages company United Database India UDI में बतौर सेल्समैन की। यही काम करते हुए कंपनी ने एक Business प्लान बनाया जिसमें सारी जानकारी टेलीफोन पर उपलब्ध रहे। मनी ने इस Business प्लान को बखूबी समझा और अपना सौ फीसदी दिया। इन्हीं दो सालों में मनी ने entrepreneur बनने का फैसला किया। इसी अनुभव के बलबूते पर उन्नीस सौ नवासी में उन्होंने आस्कमी कंपनी स्थापित की। मनी का ज़्यादातर बचपन कोलकाता में ही बीता। बचपन से ही वे बहुत साधारण थे, हाँ, लेकिन जो वे सोच लेते थे उसे पूरा करके ही दम लेते थे। उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी से कॉमर्स और चार्टेड अकाउंटेंट की डिग्री लेने के बारे में सोचा, मगर आर्थिक तंगी के कारण बीच में ही पढ़ाई लिखाई छोड़नी पड़ी। जस्ट डायल का आइडिया बाईस साल की उम्र से ही उनके जेहन में था, जब वे यूनाइटेड डेटाबेस कंपनी के येलो पेजेज के लिए काम करते थे। इसी के चलते वे उन्नीस सौ नवासी में आस्क मी नाम से एक कंपनी शुरू की, लेकिन तब चूंकि कनेक्शन ज़्यादा नहीं थे इसलिए बात नहीं बन सकी। आस्क मी की विफलता के बाद मनी ने वेडिंग प्लानर के बारे में सोचा। करीब पचास हजार रुपये के इन्वेस्टमेंट के साथ काम शुरू किया और उन्हें दो तीन लाख रुपए का प्रॉफिट आने लगा। सब ठीक था, लेकिन मनी के मन को सुकून नहीं मिल रहा था। वे खुद को इस Business मॉडल से जोड़ने में विफल थे। उन्होंने शादी की प्लानिंग करनी छोड़ी और जस्ट डायल के बारे में सोचने लगे। मनी ने एक इंटरव्यू में बताया कि मुंबई में एक बार उनकी नज़र triple eight triple eight eight number पर गई। यह नंबर मुंबई के कांदीवली एक्सचेंज का था। यह एक्सचेंज ट्रिपल एट की विशेष सीरीज लॉन्च कर रहा था। उस वक्त जब डस, जस्ट डायल का Business प्लान तैयार हो चुका था, वे उस एक्सचेंज के जनरल मैनेजर से मिले और उन्हें अपना Business प्लान बताया। यह भी बताया कि इस विशेष नंबर के साथ वे क्या कुछ करना चाहते हैं। 2007 में जस्ट डायल का वेब बेस्ड वर्जन लॉन्च हुआ था। जो गलतियां मनी ने आस्कमी में की थी उन्हें जस्ट डायल में नहीं दोहराया, इसलिए जस्ट डायल का पहला ऑफिस बहुत बड़ा ना होकर 300 स्क्वायर फीट में था। ऑफिस का सारा सामान रेंट पर लिया था। इसमें कुर्सी, टेबल, कंप्यूटर और लैन नेटवर्क केबल आदि शामिल थे। इतना ही नहीं, जस्ट डायल के साथ मनी ने छोटे कस्टमरों पर फोकस करना शुरू किया और पैसे एडवांस में लिए। इससे कंपनी में कैश फ्लो की समस्या कम हुई।
कहते हैं किसी के आगे बढ़ने के पीछे एक औरत का हाथ होता है और मनी को भी सफलता हासिल करने की प्रेरणा वाइफ अनीता से मिली है। मनी ने एक इंटरव्यू में बताया था कि शादी के वक्त अनीता को टेक्नोलॉजी के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं थी, लेकिन जब उसने स्मार्टफोन खरीदा था वे उस पर एक जानकार की तरह उंगलियां चलाती थी। इसी को देखकर मनी के मन में ख्याल आया कि क्यों ना कुछ ऐसा किया जाए जो हर आदमी के काम आए। उनकी वाइफ अनीता स्क्रिप्ट राइटर हैं जो फिल्मों के लिए लिखती है और वक्त मिलने पर वे भी वाइफ के साथ लिखने बैठ जाते हैं। यही नहीं, जस्ट डायल के ब्रांड एम्बेसडर खुद अमिताभ बच्चन हैं, जो कि एक काफ़ी विख्यात कंपनी है। मनी जी के जीवन से जुड़े कुछ सबक हैं जो हम सभी को उन पर अमल करने चाहिए। जैसे अपने आइडिया को लेकर जुनूनी रहें, इसके संबंध में सारे फैक्ट्स इकट्ठा करें, रिसर्च वर्क पूरा होना चाहिए। पैसे ज़रूरी है, लेकिन किसी काम को शुरू करने के लिए लाखों करोड़ों रुपए होना ज़रूरी नहीं है। अच्छे आइडिया, टेक्नोलॉजी और क्रिएटिविटी के साथ भी सफलता प्राप्त कर सकते हैं। Business को आगे बढ़ाने के लिए उसमें लगातार सुधार लेकर आना ज़रूरी है। Process, technology, methodology, product, administration में सुधार लेकर आना चाहिए। केवल अच्छा आइडिया ही ज़रूरी नहीं है, आइडिया तभी सफल होगा जब उस पर काम करेंगे, इसलिए अपने आइडिया पर एक्शन ज़रूर लें। समय के साथ जो बदलाव आ रहे हैं उन्हें अपनाने के लिए हमेशा तैयार रहें। अगर एक स्ट्रैटेजी विफल साबित हो रही है तो उसे छोड़कर आगे बढ़ जाएं। अच्छी कोर टीम का होने और उनके आत्मविश्वास को मजबूत बनाना ज़रूरी है। तो दोस्तों, ये थी Vss Mani की Inspirational story. उनकी कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि जीवन में जब भी कठिन समय आए तो घबराए नहीं, क्योंकि संघर्ष एक परीक्षा के समान है जिसमें उत्तीर्ण होकर ही आप सफल हो सकते हैं। उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। अगर आपने हमारा चैनल Sweta Tech Tips अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि मेरे नए वीडियो के अपलोड की जानकारी आपको मिलती रहे। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Thanks for watching my video. Bye.